यह मिन्जर है प्रफेसर अब्दुसमज साहब को एक बाल सम्मान के लिए अफ्षाना भावी के किलिस के करब से बुल दस्ता पेश करके अब मैं अब्दुसमज साहब से चाहूंगा कि वो कमाम लोगों का सुक्रियादा करें तो को एवार्ड उन्ही को मिला है हमें वार्ट पाते रहें तो हमें वोगों को से कुछ हो इना चाहिए मुझे बहत खुशी हो रही है कि जड़ी वर्मस कॉलीज की अतनी असाज़ा जो मेरी शरीक हिया डाप्टर अफसाला खातून की सबकलीग है दोस्त है यह मुझे एक्वाब समान मिले की मुबारक बाद देने के ज़्वत के अन्हों ने यह एक मुखबर का रिष्टा होता है जिसके कोई जबान नहीं होती है मैं इस सबका बहर्च को बजाल हूं आइंकी मुखबर को अपने सरांकों बलगता हूं ख़र करते हैं यह तक्राहिजिर काम है जब टक सपाओ में भी हो सकता है ये और किसी काम में फर्ख है कि इन्हों है जिए प्रहुत बगा काम है ज़र में और इतना सपेंड वरतरृव किया मैं अपने लिखें पंडे के काम में देगा किसी रुकावट के हमेशा मज़ूल रहा मैं इसका बहुत को गुदार हूँ और रहूंगा और मैं भी स्कूर गुदार हूँ इस माम ज़के हैं कि यह आवारा करते को मैं कहता हूँ प्रफेसर अब्देशन साहब उर्दू फिक्षन के नामबर फिक्षन निरा है इसी महीने मज़ परदेश का अकबाल सम्मान मिला है और लोगों के विवादबाद का सिलसला चालू हुआ अभी भावी की दोस्त तलिक मौरत बात देने के लिए दरदन हेसाब चाहिए तो मैंने यह सोचा कि क्यों नहीं इस मौके को रिकॉट कर लिया जाए यह एक यादगार लमा है इस पर को जीना आसाल नहीं होता है जब बहुत बड़े बड़े आउदान होते हैं तब यह छोटा-छोटा मौका मिलता है तो हम असना भावी आप से पहले चाहेंगे कि आप यह बथाएने का आम तलब होता है कि शाहितकारों को या वरे सय बड़े लंको ड़ेने और समाच कर बढूंप थृछे हो तो उनको उनके घार यह निशा है और कि लेकिन जर तो कुछ घरों में उनको नाइस किया जाना है रतान को इसा नहीं सोचा था लेकिन इनको ये मिला तो चलिए ठीक है तो ये इन एवाडों से सुजिद है और अफिसर अब्दिश समथ बहुत इना मिले है तो आप से मैं ये जानना चाहूंगा कि ये एवाड में इनको मिला है तो आप को बिवी के हैसे से इसमें कितना गर्व काल हुआ हुआ, कितनी खुशी मिली है, कितना फक्र हुआ, इसमें दोला इन दोली है। पहला सहित कैडमी एवार्ड जब मिला था, तो उस वक्त तो बहुत ही खुशी का मकाम था, और बहुत ही खुशी मनाया भी हम लोगों ने। लेकिन उसके बाद जीव जीव वक्त बुज़ता गया, बहुत सारे इवार्ड इनको मिलते गए। और ऐसे खुशी के लमहात बहुत आए, लेकिन ये सम्मान जो मिला है, इसके लिए भी मुझे बहुत सक्र महसूस हो रहा है, कि एक कैप में एक फिज़र और लगा, जो मेरी दोस्त ये शुद्रा हमेशा बोलती है, तो मैं ये सोचती हूँ कि जितना भी मिला, बहुत मिला, अब्दुस्तमत साहिब को, और हम लोगों को एतनी भी खुशियां बहुत मिली, इसके लिए मैं अल्ला के भी शुकर विज़र हूँ, और इकबाल सम्मान के लिए भी शुकर विज़र हूँ, मर्दी परदेश के, कि उनकी नजर अब्दुस्तमत के उपर उठी, और वहां पहुची, आपने भी गर्व का भूग किया है, जी, बेशक, बेशक किस, हाँ, हर किसी को गर्व महसूब, जब दोस्तों को एतना गर्व महसूब हो रहा है, तो मुझे तो हो नहीं चाहिए, और मुझे इस बात का फक्र है, कि मेरी भावी में फिक्शन मिजार है, एक फिक् आप दोनों शिक्षन यार, आपको यह पेश्कत लाहूं, यह सदरप अशाधी, आप अपसाना भावी के पलीग हैं, दोस्त हैं, और सिलिगरेट करने आई हैं, अब दोस्तमा साथ, तो मैं यह चाहूँगा कि आप दोस्तों कि इनके सम्मान में कहें, और अपनी भावना को करें, यह तो बहुत बहुत खुशी की बात है, दो शब्त बहुत चंद हो गया, बहुत ही रिता है, चुकि जैसे इंसान है, वैसा ही रिफ्लेक्शन इनके लिटरेचर में भी है, और इनकी जो बेटर हाफ है, मेरी फ्रेंड भी है, तो इनके बहुत दस्दीक से रेका है, इतने निहायत ही सिंपल, जो इनकी लिखने में भी है, बोलने भी है, मिलने में भी है, और जो लिटरेचर होता है, वो पर्स्नाल्टि का है रेक्शन होता है, जो आपकी विचार होते है, तो अभी तो बात– भी कॉंचुलेशन के लिए अए है, उनको बहुत बहुत- बहुत शुकृरिया कि आपने अच्छे शब्दों से संभान में संभान लगाया, अप है डाक्टर रोशनारा अशर्फ शाहिव, जोरोजी डिपार्टमेंट, जोरोजी डिपार्टमेंट, प्रुफेसर डुरोजी डिपार्टमेंट, किस कॉलेज में? बुरु गुविन तो अब्दुसम्ह साहर पोडिया वाड मेरा है इस सिलसले में आप सेलेबरेट करने आई हैं तो मेरी आपको मुझाद बाद देता हूं कि सेलेबरेट करना बड़े दिल गुर्वे का काम है किसी की खुशे में शरीक होना आसान काम नहीं होता है लेकिन आप अफ्सान भागे की तमाम कलिग हैं मैं फिर इन आपको दिखाना चाहता हूं कि साही हों बेहद खुश और एक जजबे के साथ सिलेबरेट करने आई हैं अब दो समझ सहाब को और अब दो समझ सहाब भी यह सम्मान पाते हुए खुश होंगे अगर कि इनका मिजाज नहीं है कि कोई नीकी तारीफ मुझे रिवरू करें यह मैं जानता हूं और इसकी गलाई भाविद रसकती है कि अपने अवाड बताने में शरूदा होते हैं इंटर्वीर में अब हम चा बताएं तो ऐसे लोग के लिए यह यह एक सम्मान है एक अवाड है कि आप इनके लिए दो शर्ब कहने के लिए हाजिर हुए अब दुर समझ साहिर का जो यह मिला है अवाड को मद्डे पदेश का बूसके हम लोग को बहुत खुशी हुई और इन लोग जो है हमारे पुराने मतलब जानने वाले भी है और इशेदार है इसलिए हम का और खुशी हुई और खासकर के अप्षाना जो है उनके साथ हम लोग कॉलिज में भी रहें इससे और क्या पुशी है और तरफ्टी करें और हम दिने के लिए हमेशा दौा करते हैं दिली दौा करते हैं आमें चलिए बहुत शुकरिया आप हैं दौक्टर दिपा कर्शा और अब दिसमर साथ को सुपकामना देने आई हैं तो हम चाहेंगे कि आप भी अपने भावा भावना को शक्द दीजिए बिल्कुल हमको बहुत खुशी है जान कर कि इसमें बड़ी आवार्ड मिला है इसलिए एक आप भी शामी होना चाहते हैं यह लोग लिखत रोशनी लोग सब तो यहां रहते तो बहुत अच्छा लगा और इनको बहुत खुशी हुई और यहां भी बहुत अच्छा लगा सब्सक्राइब के लिए बहुत बड़ी बात है कि बिहार का अदमी मदपर्देश में इतना बड़ा रिक्राइशन हुआ और उनको इतने बड़े तहाइब से बलाए गया है कि आतर के आवाद रिसीफ करें मेरे समजाब से बहुत पुराने तलोकात हैं मेरे फादर के टाइम से ही समजाब को जानते थे जब उनको सही तक इतनी अकार वाड मिला था तो पादर साहब इतने खुश्च थे हैं कि उन्होंने अपने तरफ से ही सब तरह का फंक्शन आयामे हाउल बे किया था तो उस जम जानते थे, बहुत जादे मिलना जुलना मेरा नहीं था, लेकिन अब जब से हम मेरा मिलना जुलना जादे बड़ा, और समसाथ को हम खुद भी अपने किताब भी मोचन के लिए अपने कॉर्णेज बिलाये थे और उनने बहुत अच्छे तरिके से अप एंवे किताब का भी मो और उनका मुवार्णक बादे देने आने ही अपने अपने जजबात का भी इधार कर दीजिए आज बहुत ज्यादा खुश हूँ और मैं अपने अल्ला का पहे दिल से शुक्रियादा कर रही हूं और उनके शुकर गुजार हूं कि उन्होंने नवाजा है हमारे भाई को इतने बढ़े अचीवमेंट अखवाल समाँ बहुत ही अच्छा लग रहा और बहुत खुशी महसूस हो रही है और मैं अपने अफसाना बाजी का भी शुक्रियादा कर रही हूं कि उन्होंने हम लोगों को यहां पर बुलाया हम लोग मिलने की बहुत खाहिश रख रहे थे और कि हां बिल्कुल तुम लोगा मिलो और उसे चुलिए बहुत बहुत शुक्रिया आप हैं इश्वत सुभूजी साहरा और हज़र अब्धुसमद साहर को मुवारकबाद देने आए हैं आप भी अपने शाला तो जज़वात का इज़ार कर दिजिए सबसे पहले तो मैं बहुत शुक्र गुजार हूँ कि अल्ला ने मुझे यह मौका दिया कि अब्धुसमद अंकर को सामने बैठे हैं उनको मुवारकबाद देने के लिए आतर्श्रीफ लाए हैं मुझे खुशी है कि अफसाना मैं से मेरी मुलाकात जेडी वोमिन्स कॉलेज में हुई जब मैंने वहाँ पे तीन साल वर्स तरद्रिस का काम अंजाम दिया तो उस बज़ा से मुझे मुझे यहाँ घर पे आना जाना बढ़ा और अंकल की ना सिर्फ शक्सियत ऐसी है कि किसी को भी गविदा बना लेते हैं उनका अद्वी मियार भी इतना उचा है कि उस बारे में मैं क्या कहूँ अब फिल हार में बहुत को सीखने के बाद अबिलहारे अपने इनजाम को तो बहुत मुझे बहुत शक्रिया